दिवाला निकालेगा क्या? अब बर्बाद करना है क्या? चलो कोई बात नहीं, ठीक है। इंडिया के इतिहास में पहली बार ना एक, ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, ना हजार, सीधे दस हजार, अर्थात मैथ्स की फ्री किताबें आप सभी के लिए तीस मई रविवार सुबह ग्यारह बजे अपने मेन Exampur यूट्यूब चैनल पर एग्जैक्ट ग्यारह बजे आना ना भूलें इन दस हजार फ्री मैथ की किताबों को प्राप्त करने के लिए। Thank you.
Camera rolling action.
साथियों, Exampur आप सभी के लिए लेकर आया है ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, ना हजार। हाँ हाँ डॉक्टर साहब, इसकी टाइमिंग क्या है?
रविवार सुबह ग्यारह बजे सर जी।
ना एक, ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, सीधे हजार।
दस हजार सर जी, दस हजार।
दस हजार दिवाला निकालेगा क्या? अब बर्बाद करना है क्या? चलो कोई बात नहीं, ठीक है। इंडिया के इतिहास में पहली बार ना एक, ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, ना हजार, सीधे दस हजार, अर्थात मैथ्स की फ्री किताबें आप सभी के लिए तीस मई रविवार सुबह ग्यारह बजे अपने मेन Exampur यूट्यूब चैनल पर एग्जैक्ट ग्यारह बजे आना ना भूलें इन दस हजार फ्री मैथ की किताबों को प्राप्त करने के लिए। Thank you.
Good morning all of you. एक बार मैं फिर से आप लोगों के सामने शॉर्ट हैंड की क्लास लेके आया हूं। तो सबसे पहले आप देख लीजिए चीज़ों को कि सबसे पहले हमने प्रीवियस क्लासेस में क्या-क्या पढ़ा है, तो एक बार हम सारी चीज़ें रिवाइज कर लेते हैं। तो फटाफट से आप ये सारे लिंक, अ, अपने फ्रेंड्स एंड, अ, जो भी बच्चे आपके साथ हैं जो हमसे जुड़ना चाहते हैं उनको आप सेंड कर दो ताकि हम आपसे जुड़ जाएं और स्टार्ट करते हैं अपनी shorthand classes. Good morning Maya, good morning.
ठीक है, तो फटाफट से आप लिंक शेयर कर दो ताकि जल्दी से जल्दी हम क्लासेस स्टार्ट कर सकें। आप फटाफट हमारे साथ जुड़ जाइए। गुड मॉर्निंग आनंद। ठीक है, तो अभी फिलहाल हम देखते हैं कि हमने क्या पहले प्रीवियस क्लासेस में पढ़ लिया है और आज हमें कहां से स्टार्ट करना है। ठीक है, अभी तक जो चीजें हमने पढ़ ली हैं एक बार मैं आपको फटाफट से उनको रिवाइज करा देता हूं कि अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है। फर्स्ट पॉइंट, पहला चीज जो हमने अभी तक पढ़ लिया वो आपका स्ट्रोक्स पढ़ लिए हमने। क्या पढ़ लिया? स्ट्रोक्स पढ़ लिए, यानी स्टेनो की, शॉर्ट हैंड की एबीसीडी जो थी वो स्ट्रोक्स हमने पढ़ लिए हैं। ठीक है, सेकंड थिंग हमने क्या पढ़ ली? सेकंड थिंग हमने ज्वाइनिंग पढ़ ली है। ठीक है, कि आप दो स्ट्रोक को ज्वाइन कैसे करोगे, कैसे हमने ज्वाइनिंग पढ़ी है वो आप सभी को पता है। आप सभी को मैंने दिखाया है कि किस तरीके से आप टू स्ट्रोक्स को ज्वाइन करोगे। Good morning Kuldeep, good morning Saurabh. ठीक है, फटाफट आप लोग जुड़ जाइए ताकि हम अपनी क्लासेस अच्छे से एक बार फिर से आप लोगों को स्टार्ट करके बताएं। ठीक है, तो स्ट्रोक्स पढ़ लिए हमने, ज्वाइनिंग पढ़ ली। थर्ड थिंग हमने क्या पढ़ ली? हमने एक वोवल पढ़ लिया है जो कि आपका सेकंड पोजीशन पे आता है। सेकंड पोजीशन का पहला वोवल हमने पढ़ लिया है। ठीक है, सेकंड पोजीशन का फर्स्ट वोवल हमने पढ़ लिया है। स्ट्रोक्स पढ़ लिए हैं, ज्वाइनिंग पढ़ ली है, वोवल सेकंड पोजीशन वोवल का फर्स्ट वोवल पढ़ लिया है। स्ट्रोक्स में हमने कर्व स्ट्रोक्स भी पढ़ लिए कल। ठीक है, कर्व स्ट्रोक्स भी पढ़ लिए और आपके स्ट्रेट स्ट्रोक्स जो बनते हैं वो भी हमने पढ़ लिए हैं। ठीक है, और फोर्थ पॉइंट एक और चीज हमने पढ़ ली है वो है शॉर्टकट्स। ठीक है, हमने शॉर्टकट्स पढ़ लिए हैं कि कौन कौन से शॉर्टकट्स आपके जो सेंटेंस कंप्लीशन में हेल्प करते हैं वो शॉर्टकट्स हमने पढ़ लिए हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम एक बार दोबारा से पढ़ चुके हैं। ठीक है, और अब आगे हमें आगे की चीजों को पिकअप करना है, तो फटाफट आप जुड़ जाओ ताकि हम आगे की चीजों पे मूव ऑन कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज मैं स्टार्ट करूंगा कि आपके जो कर्व स्ट्रोक कल मैंने बताए थे उन कर्व स्ट्रोक से बनने वाले शॉर्टकट कौन-कौन से हैं। ठीक है, कल मैंने आपको कर्व स्ट्रोक पढ़ाया था। ठीक है, ये वाला कर्व स्ट्रोक कल मैंने आपको पढ़ाया था। तो आज हम देखेंगे कि इन कर्व स्ट्रोक से बनने वाले शॉर्टकट कौन-कौन से हैं, इन कर्व स्ट्रोक से बनने वाले शॉर्टकट कौन-कौन से हैं। ठीक है, प्रीवियस जो शॉर्टकट हमने पढ़ी थी वो आपकी स्ट्रेट स्ट्रोक से थी, आज हम पढ़ेंगे कर्व स्ट्रोक से बनने वाले शॉर्टकट्स। तो देखिए बच्चों, आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप शॉर्टकट्स पढ़ो तो उन्हें प्रैक्टिस जरूर करो, बिकॉज अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे शॉर्टकट्स को तो वो अभी आपको कभी भूलेंगे नहीं। ठीक है, तो आप इन चीजों को ध्यान रखना कि शॉर्टकट्स आपको डेली प्रैक्टिस करना है। जैसे ही मैं क्लास में बताऊं उसी दिन आप क्या करो, शॉर्टकट को कॉपी पे लिखो और उनको बना बना के प्रैक्टिस कर लो, ताकि अगर इमीडिएटली कोई भी शॉर्टकट आपके सामने आता है तो आपको उसको यूज करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे कर्व स्ट्रोक शॉर्टकट, ठीक है। चलिए तो कर्व स्ट्रोक शॉर्टकट से स्टार्ट स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं सारे कर्व स्ट्रोक एक बार आपको लिख के बता देता हूं, ठीक है। वही फॉर्मूला हम अपनाएंगे। अगर डार्क है तो हम कौन सा यूज करेंगे, डार्क अगर है तो हम यूज करते हैं ब्लैक, ठीक है। और अगर लाइट है तो हम यूज करते हैं ब्लू, ठीक है। अगर लाइट है तो हम कौन सा कलर यूज करेंगे, हम ब्लू कलर यूज करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, अगर डार्क स्ट्रोक होगा तो हम ब्लैक से बनाएंगे और अगर आपका लाइट स्ट्रोक होगा तो हम ब्लू से बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार मैं सारे कर्व स्ट्रोक आप लोगों को लिख के दिखा देता हूं। तो पहला एक कर्व स्ट्रोक जो है वो हमारा किसका था, एफ का, जो कि आपका लाइट बनता है। एफ का कर्व स्ट्रोक आपका कैसा बनता है, लाइट बनता है। नेक्स्ट आपका कर्व स्ट्रोक था ब्लैक, जो कि आपका था वी का, F and then V. Next था आपका थ, थ आपका लाइट बनता है। नेक्स्ट आपका था द, द आपका डार्क बनता है। नेक्स्ट आपका था एस, एस आपका लाइट बनता है, ठीक है। एस आपका कैसा बनता है, लाइट बनता है। नेक्स्ट आपका क्या था, नेक्स्ट था जेड। फटाफट मेरे साथ आप बोलते चलो ताकि चीजें आपको याद रहें, ठीक है। S and Z. Then next आपका कर्व स्ट्रोक कौन सा था, नेक्स्ट आपका कर्व स्ट्रोक था श, ठीक है। श भी आपका कैसे बनता है, लाइट बनता है। एंड नेक्स्ट आपका लास्ट कर्व स्ट्रोक जो था वो था आपका जी, और जी आपका कैसा बनता है, डार्क बनता है। एक बार मैं लिख देता हूं सबको ताकि आपको रिकॉल करने में आसानी हो। एफ वी थ द एस जेड श जी, ठीक है। एफ वी थ द एस जेड श जी, ठीक है। इनको आप हिंदी में भी यहाँ पे लिख सकते हो थ और इनको द, ठीक है, इसको स, इसको ज। ये ध्यान रखिएगा, ये जो मैं ज लिख रहा हूं ना, इसको आप कभी भी ज से मैच मत करिएगा, बिकॉज जो जे का स्ट्रोक होता है उसको हम ज पढ़ते हैं, ठीक है, और जो जेड का स्ट्रोक होता है उसको हम ज पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे आपका एक वर्ड होता है जील, ठीक है, जील में आपका जेड आ रहा है, ठीक है, तो जेड जहां पे जील जैसा कोई वर्ड आएगा वहां पे इसका यूज करेंगे, जहां पे जे आएगा वहां हम जे का स्ट्रोक यूज करेंगे। एफ वी थ द एस जेड श श श के लिए मैंने आपको बताया था कि हमारा बड़ा स या षटकोण वाला स, कोई भी श इसको आप मान सकते हो, ठीक है। लास्ट जो हमने पढ़ा था वो आपका जी था। यही वाले ज पे अगर हम इस वाले ज पे ई की मात्रा लगा दें तो आपका क्या बन जाएगा, जी बन जाएगा। एफ वी थ द एस जेड श जी, ये सारे कर्व स्ट्रोक्स हमने पढ़ लिए थे, ठीक है। I hope कि आप सबने इसकी प्रैक्टिस भी कर ली होगी, ठीक है, प्रैक्टिस कर ली है। जिन्होंने प्रैक्टिस कर ली है प्लीज कमेंट बॉक्स में एक बार मेरे को कमेंट करके बताएं, हैंड रेज करके बताएं कि उन्होंने प्रैक्टिस कर ली है। बिकॉज अगर डे बाय डे आप स्ट्रोक्स को प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ये माइंड से आपके स्लिप हो जाएंगे। तो जो भी स्ट्रोक्स या शॉर्टकट मैं आपको उस दिन बताऊं उसी करंट डे में आप क्या करो, उन्हें घर से प्रैक्टिस करो। घर से प्रैक्टिस करोगे चीजें आपको नहीं भूलेंगी, ठीक है। तो मैंने आपको प्रैक्टिस करने का तरीका भी बताया था कि इन सारे स्ट्रोक्स को आप कैसे प्रैक्टिस करोगे। फोर फोर लाइन बनाओगे हर एक स्ट्रोक को, ठीक है, फोर फोर लाइन हर एक स्ट्रोक को बनाना है। उसके बाद इन सारे स्ट्रोक को एक सीक्वेंस में लिख के उनकी ट्वेंटी लाइन प्रैक्टिस करना है। सारे स्ट्रोक को एक सीक्वेंस में लिख के ट्वेंटी लाइन प्रैक्टिस करना है और हर एक स्ट्रोक को आपको फोर फोर लाइन बनाना है, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखते हुए हम नेक्स्ट आगे मूव करते हैं कि हम अब कर्व स्ट्रोक शॉर्टकट कैसे डिफाइन करेंगे, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे कर्व स्ट्रोक से रिलेटेड शॉर्टकट, ठीक है। तो पहले हम शॉर्टकट देख लेते हैं कि कर्व स्ट्रोक से आपकी कौन कौन सी शॉर्टकट बनती है। कर्व स्ट्रोक से आपकी कौन कौन सी शॉर्टकट बनती है। शॉर्टकट अगर समझने में दिक्कत आ रही है तो एक बार मैं और क्लियर कर दूं आपको। शॉर्टकट्स जो होती हैं वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके शॉर्ट हैंड में, क्योंकि शॉर्टकट्स जब भी आप सेंटेंस बनाते हो, अगर आप चार सेंटेंस बनाओ, छह सेंटेंस बनाओ, दस सेंटेंस बनाओ, उन सेंटेंस में जरूरी है, पक्का है कि दस से बारह शॉर्टकट्स आपकी आएंगी ही आएंगी। तो ध्यान रखिएगा, शॉर्टकट्स डेली प्रैक्टिस करिए। शॉर्टकट्स आप जैसे मैं बताता हूं उस तरीके से बनाते चलिए ताकि सेंटेंसेस फॉर्मेशन में आपको यूज हो और आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे कर्व स्ट्रोक शॉर्टकट। तो पहला जो शॉर्टकट बनता है कर्व स्ट्रोक से वो आपका बनता है वी से, ठीक है। पहला शॉर्टकट जो कर्व स्ट्रोक से बनता है वो आपका किससे बनता है, वी से।
वी से आपकी पहली शॉर्टकट बनती है, जिसको वी से जो शॉर्टकट बनती है उसको हम बोलते हैं हैव, ठीक है। यानी विदाउट वॉवल अगर वी का स्ट्रोक बना हुआ है तो उसे हम क्या रीड करेंगे, उसे हम हैव रीड करेंगे, ठीक है। विदाउट वॉवल अगर आपका वी का स्ट्रोक बना हुआ है तो वो आपका हैव पढ़ा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो आपकी शॉर्टकट बनती है वो आपकी बनती है थ से। थ आपका लाइट स्ट्रोक होता है तो हम इसको लाइट बनाएंगे। थ से जो आपकी शॉर्टकट बनती है वो आपकी बनती है थिंक, ठीक है। थ से आपकी कौन सी शॉर्टकट बनती है, थिंक, ठीक है। और थ आपका कैसे बनता है, ब्रैकेट की तरह, ओपनिंग ब्रैकेट अगर आप बना दो लाइट तो वो आपका क्या हो जाता है, थ, थ से थिंक हो जाता है, ठीक है। तो आपका इसी तरीके से इसमें चीजें आपकी चलती रहेंगी। सौम्या, टाइमिंग मैं आपको क्लियर कर दूं, टाइमिंग इस क्लास की 10 टू 11 है, मॉर्निंग में 10 टू 11। एक बार मैं और बता देता हूं आप लोगों को कि इसकी जो टाइमिंग है वो आपकी 10 AM to 11 AM है, तो आप 10 बजे हमसे जुड़ जाया करिए ताकि आपकी कोई भी चीज मिस ना हो, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी तुलसी जी, आपका ये हैव बनेगा, वी से जो हम बनाएंगे वो आपका हैव बनेगा, ठीक है। हाँ जी स्वाति, देम जो बनता है वो आपका थ से नहीं बनता, वो आपका द से बनता है, वो मैं आपको बता रहा हूं। वी से आपका हैव बनता है, थ से आपका थिंक बनता है, एंड अगला जो शॉर्टकट है वो स्वाति आपने बताया द से देम बनता है, ठीक है। द से देम, इसको हम क्या पढ़ते हैं, इसको हम थ पढ़ते हैं, ठीक है। तो थ से थिंक, और इसको हम क्या पढ़ते हैं, इसको हम द पढ़ते हैं। तो द से आपका क्या हो गया, देम हो गया, ठीक है। द से आपका देम हो गया एंड थ से आपका थिंक हो गया, ठीक है। तो वी से हैव, थ से थिंक, द से देम, ठीक है। अगला जो आपका शॉर्टकट बनता है, ठीक है विक्की, आपको जो चीजें मैं बताऊं उन चीजों को अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो इतना आपके लिए एनफ होगा क्लास में, बिकॉज अगर मैं आपको ज्यादा चीजें बताऊंगा तो आप उनको प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको थोड़ा कम अभी बता रहा हूं, बिकॉज जो चीजें आपकी स्टार्टिंग में अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो आगे हम कोर्स को काफी तेजी से खींच सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैं आपको थोड़ा अभी कम बता रहा हूं क्लासेस में, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा इन चीजों को रिवाइज कर पाओ और प्रैक्टिस कर पाओ, बिकॉज ये आपके क्या हैं, स्टार्टिंग टर्म्स हैं, ठीक है।
Thank you Vicky. Okay, चलिए देखते हैं। द, द से आपका कौन सा शॉर्टकट बनता है? देम बनता है, ठीक है। अगला जो शॉर्टकट बनता है वो भी हमारा डार्क बनता है। वो किससे बनता है? वो आपका बनता है जेड, जिसको कि हम ज पढ़ते हैं, ज, ठीक है। जेड से आपका क्या बनता है? वॉज बनता है। जेड से आपका वॉज बनता है, ठीक है। वी से हैव, थ से थिंक, द से देम एंड जेड से वॉज, ठीक है। तो ये आपके कुछ शॉर्टकट हैं। अगला शॉर्टकट जो आपका बनता है वो आपका जी से बनता है, ठीक है। हैव, थिंक, देम, वॉज, श। अब श से देखते हैं क्या बनता है। श से और जी से अब हमें देखना है। श हमारा कैसा बनता है? श हमारा लाइट बनता है और श से आपकी शॉर्टकट बनती है शैल, ठीक है। श से आपका क्या बनता है? शैल बनता है। और श हमारा कैसा बनता है? लाइट बनता है। तो श से आपका क्या हो गया? शैल। एंड लास्ट जो कर्व स्ट्रोक शॉर्टकट है वो आपकी जी से बनती है और जी से क्या बन जाता है? यूजुअल एंड यूजुअली, ठीक है। यूजुअल एंड यूजुअली जो होता है वो आपका किससे बनता है? जी से बनता है। और जी आपका कौन सा स्ट्रोक है? डार्क स्ट्रोक है, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट शॉर्टकट्स, ठीक है। वी से हैव, थ से थिंक, द से देम, जेड से वॉज एंड श से शैल, जी से यूजुअल और यूजुअली, ठीक है। नहीं विक्की, मैं आपको स्पीड के बारे में क्लियर कर दूं। जैसे आप क्या करोगे, जैसे आपको स्टेनो वहां पे आ, हाथ से लिखनी पड़ेगी, जो आपकी स्पीड होगी वो आप अपने हाथ से लिखोगे। जैसे मैं एक बार आपको पूरा डिफाइन कर देता हूं टर्म। वहां पे क्या होगा, वहां पे आपको 10 मिनट्स ऑडियो आएगी, ठीक है। 10 मिनट की ऑडियो आपको चलाई जाएगी और उसको आपको क्या करना है, उसको बाय हैंड शॉर्ट हैंड में लिखना है, ठीक है। 10 मिनट की audio by hand short hand में लिखना है विद स्पीड ऑफ 80 और 100, ठीक है। 80 या 100 के स्पीड से हाथ से लिखना है, ठीक है। उसके बाद वो जो शॉर्ट हैंड आप लिखोगे उसको आप सिस्टम पे टाइप करोगे। सिस्टम पे कोई स्पीड आपकी चेक नहीं होती है, आपकी जो स्पीड चेक होती है वो डिक्टेशन पे चेक होती है, ठीक है। जो डिक्टेशन आप लिखोगे वही स्पीड बोली जाती है। सिस्टम पे आपको ओनली उसी डिक्टेशन को लिमिटेड टर्म में टाइप कर देना है, ठीक है।
रजत, हिंदी स्टेनो भी सिखाई जाएगी, पहले हम इंग्लिश स्टेनो का कोर्स कंप्लीट करेंगे, देन आफ्टर दैट आपको हिंदी स्टेनो भी हम सिखाएंगे, तो टेंशन फ्री रहिए उसके लिए, ठीक है। तो आप लोगों का डाउट क्लैरिफाई हो गया होगा, ठीक है विक्की, डाउट क्लैरिफाई हो गया आपको कैसे करना है। आपको सिस्टम पे कोई स्पीड चेक नहीं होगी, आपको हाथ से लिखना है स्पीड, देन आफ्टर दैट आपका उसको लिमिटेड टाइम में सिस्टम पे टाइप करना है। ओके विक्की, ठीक है। तो जी से आपका यूजुअल और यूजुअली होता है, ठीक है। ये लास्ट शॉर्टकट हमने देख ली। अब एक बार हम सारी शॉर्टकट को एक साथ लिख लेंगे कि आपका कौन कौन सी शॉर्टकट हमने देखी इसमें, ठीक है। इसमें सबसे पहली शॉर्टकट हमने देखी थी वी, वी से आपका क्या हो रहा था, वी से आपका हैव हो रहा था, ठीक है। Have, then think, then them, ठीक है, then was, have, think, them, was, then shall, then usual और यूजुअली, यूजुअल और यूजुअली, ठीक है। Have, think, them, was, shall, usual और यूजुअली। इसको हम अभी याद कर सकते हैं। कैसे याद कर सकते हैं, फटाफट इनको एक साथ आप लिख लीजिए और फिर इन्हें बोल बोल के आप 20 लाइन लिख लीजिए, ये आपको बिल्कुल आराम से याद हो जाएंगे। इसी सीक्वेंस में बोल बोल के आपको लिखना है, have, think, them, was, shall, usual और यूजुअली, ठीक है। Have, think, them, was, shall, usual और यूजुअली, ठीक है। इसी तरीके से आप इसकी प्रैक्टिस कर लोगे। बिल्कुल विक्की, पूरा कोर्स आपको कंप्लीट कराया जाएगा, बिल्कुल आप टेंशन फ्री रहिए, बस हमारे साथ बने रहिए, धीरे धीरे चीजों को समझते रहिए, कोर्स आपका बहुत जल्दी और बहुत इजी वे में कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गए, ये आपके स्ट्रोक शॉर्टकट्स हो गए, ठीक है। कल भी हमने कुछ शॉर्टकट्स पढ़े थे, आज भी हमने कुछ शॉर्टकट्स पढ़े थे, तो एक बार सारे शॉर्टकट एक जगह पे लिख लेते हैं, ठीक है। एक बार सारे शॉर्टकट एक जगह पे लिख लेते हैं। तो पहला शॉर्टकट कल हमने पढ़ा था किसका, बी का। सेकंड शॉर्टकट हमने पढ़ा था इट का, बी, बी स्ट्रोक से बी, टी स्ट्रोक से इट, डी स्ट्रोक से डू, डी स्ट्रोक से हमने क्या पढ़ा था, डू पढ़ा था। च स्ट्रोक से हमने विच पढ़ा था, च स्ट्रोक से क्या हो गया, विच हो गया। और द के लिए हमने क्या पढ़ा था, लाइन पे डॉट, लाइन पे अगर डॉट होता है तो वो द, ठीक है। और टू के लिए हमने क्या पढ़ा था, टू के लिए पी का वन थर्ड पार्ट हम बनाएंगे तो वो आपका क्या हो जाएगा, टू। और टी डबल ओ टू या टी डब्ल्यू ओ टू है तो क्या करेंगे, इसी को डार्क कर देंगे। बट के लिए क्या बनाएंगे? बट के लिए हम टी का वन थर्ड पार्ट बनाएंगे, ये क्या होगा? बट। हु के लिए हम क्या करेंगे? हु के लिए जे का वन थर्ड पार्ट बनाएंगे, ये क्या हो जाएगा? हु। और आज वाली शॉर्टकट हमने कौन सी पढ़ी? हैव, ठीक है, पहली पढ़ी हमने हैव जो कि आपका डार्क बनता है। फिर हमने पढ़ी थिंक, थिंक भी आपका लाइट बनता है। फिर हमने पढ़ी देम, डेम आपका डार्क बनता है। फिर हमने पढ़ा वॉज, वॉज भी आपका डार्क बनता है, ठीक है। फिर हमने पढ़ा शैल, श से शैल, शैल आपका लाइट बनता है। एंड लास्ट हमने पढ़ी यूजुअल और यूजुअली, यूजुअल और यूजुअली। ये सारी हमने शॉर्टकट्स पढ़ ली है, ठीक है, ये सारी हमने शॉर्टकट्स पढ़ ली है। तो ध्यान रखिएगा, ये सारी शॉर्टकट्स आपको क्या करनी है? प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। ये सारी शॉर्टकट्स आपको इसी तरीके से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। कौन कौन सी होगी आपकी, एक बार मेरे साथ आप सभी बोलोगे, be, it, do, which, the, to, to, but, who, have, think, them, was, shall, usual और यूजुअली, ठीक है। एक बार और बोलेंगे, be, it, do, which, the, to, to, but, who, have, think, them, was, shall, usual और यूजुअली, ठीक है। I hope कि अब सबके दिमाग में ये चीजें फिक्स हो रही होंगी। एक बार और अगर आप अपने से प्रैक्टिस कर लोगे इन पूरे को लिख के 20 लाइन, तो आपको आराम से ये याद हो जाएंगे। आपको इन शॉर्टकट्स को ध्यान रखिएगा, डेली लिखते रहना है। अगर आप डेली लिखते रहोगे तो इन सिंबल्स को पहचानने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। हर जगह पे कहीं पे भी आपको ये सिंबल्स आएंगे तो तुरंत आप उसको ग्रैब कर लोगे, ठीक है। गैरी, ये क्लास स्टार्ट हुए तो 3 डेज हो गए हैं, बट आप टेंशन फ्री रहो, आपको मैं डेली चीजें रिवाइज करा रहा हूं तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ये सारी आपकी शॉर्टकट्स थी। अब इन शॉर्टकट्स के बाद एक बार हम अपने सारे स्ट्रोक्स भी एक जगह पे लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स बनाएंगे फ्रॉम वॉवल्स, ठीक है। हम कॉम्बिनेशन ऑफ क्या बनाएंगे? Words from with the help of vowels. एक वॉवल पढ़ लिया है, आज मैं एक और वॉवल आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अब एक बार हम स्ट्रोक्स लिख लेते हैं। जब भी मैं स्ट्रोक लिखूं तो आप सब मेरे साथ बोला करिए, अपने मन में इन चीजों को रिवाइज किया करिए, ताकि बार-बार मैं आपको एक ही चीज इसीलिए बता रहा हूं ताकि ये चीजें आपको लर्न हो जाएं। पहले स्ट्रोक्स लिख लेते हैं एक बार।
ठीक है, तो सबसे पहला स्ट्रोक हमने पढ़ा था पी का, और पी आपका कैसा बनता है? लाइट बनता है। सबसे पहला स्ट्रोक आपने कौन सा पढ़ा था? पी का। अगला स्ट्रोक आपने पढ़ा था बी का। बी आपका कैसा बनता है? डार्क बनता है। तो पी लाइट, बी डार्क। फिर आपने पढ़ा था टी का। टी आपका कैसा बनता है? लाइट बनता है। ठीक है, फिर आपने पढ़ा था डी। डी आपका कैसा बनता है? डार्क बनता है। ठीक है, P B T D, P B T D. ठीक है, अगला स्ट्रोक आपने पढ़ा था च का। च आपका कैसा बनता है? लाइट बनता है। ठीक है, अगला पढ़ा था आपने जे का। जे आपका कैसा बनता है? डार्क। ठीक है, अगला पढ़ा था आपने के का। के आपका कैसा बनता है? लाइट। ठीक है, अगला आपने पढ़ा था जी। जी आपका डार्क। फिर next M N and L. ठीक है, एम एन एंड एल। उसके बाद कर्व स्ट्रोक्स पे आ जाते हैं। कर्व स्ट्रोक कौन कौन से पढ़े थे? पहला एफ का, ठीक है, F light. Second V, V dark. Third थ, थ light. Fourth the, the dark. Then S, S light. Then Z, Z dark. Then श, श लाइट। Then Z, Z dark. ठीक है, पी बी, एक बार हमारे साथ बोलेंगे सभी। ठीक है, पी बी टी डी च ज के G M N L F V थ द एस जेड श जी। ठीक है, पी बी टी डी च ज के G M N L F V थ द एस जेड श जी। ये सारे स्ट्रोक्स हमने पढ़ लिए हैं और ये सारे शॉर्टकट्स हमने पढ़ लिए हैं। इन दोनों को ही आपको डेली बेसिस पे डेट वाइज ईमानदारी से 20-20 लाइन प्रैक्टिस करना है। इनको एक सीक्वेंस में बिल्कुल जैसे मैंने आपको बोर्ड पे लिख के दिया है ऐसे ही लिखना है और इनको आपको क्या करना है, 20-20 लाइन प्रैक्टिस करना है कि आपके ये जो स्ट्रोक्स एंड शॉर्टकट्स हैं ये अच्छे से आपके दिमाग में सेट हो जाएं, ताकि आगे मैं जब चीजें आपको बताऊं तो आपको कोई डाउट ना आए। ठीक है, तो ये सारा सबको समझ में आ गया होगा और एक बार आप अपने से प्रैक्टिस करोगे तो और ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट हम मूव करेंगे, आज हम एक और वॉवल पढ़ेंगे, ठीक है। हमने एक वॉवल पढ़ लिया है जिसका, जिसको हम अप्लाई भी कर चुके हैं और उससे हम सिंगल स्ट्रोक वर्ड भी बना चुके हैं और डबल स्ट्रोक वर्ड भी बना चुके हैं। अब हम आज सेकंड वॉवल देखेंगे और उससे भी हम single stroke vowel and double stroke words आपके बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपका एक स्ट्रोक ड्रॉ कर लेता हूं, ठीक है। मान लीजिए ये हमारा एक स्ट्रोक है, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, जहां से मैंने स्टार्ट किया और ये सेंटर एंड ये एंड, ठीक है। तो इस स्ट्रोक का ये पोजीशन कौन सा हो जाएगा, ये वाला पोजीशन उसका फर्स्ट पोजीशन हो जाएगा, ये सेकंड पोजीशन एंड ये थर्ड पोजीशन, ठीक है। तो हर एक स्ट्रोक के ये थ्री पोजीशंस प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब इन थ्री पोजीशंस पे हमें वॉवल पुट करना है। फिलहाल हम बात कर रहे हैं सेकंड पोजीशन वॉवल की, ठीक है। फिलहाल हम किसकी बात कर रहे हैं, सेकंड पोजीशन वॉवल की। मैं अपने सभी बच्चों को यह बता देना चाहता हूं कि हमेशा पूरे लाइफ टाइम ध्यान रखना कि जब भी आप सेकंड पोजीशन पे वॉवल लगाते हो तो आपका जो स्ट्रोक होगा वो ऑन the line बनना चाहिए। कहां पे बनना चाहिए, ऑन the line, ठीक है। तो इसको आप अपनी कॉपी में नोट लिख के नोट डाउन कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि आपका जब भी सेकंड पोजीशन पे आप वॉवल पुट करोगे तो आपका stroke on the line, line पे टच करना चाहिए, ठीक है। कभी भी आप लाइन से ऊपर नहीं रख सकते, लाइन के नीचे नहीं ले जा सकते, ये दोनों चीजें आपकी गलत होंगी। आपको स्ट्रोक को लाइन पे टच कराना है, ठीक है। सेकंड पोजीशन पे वॉवल लगेगा, स्ट्रोक लाइन पे टच करेगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं सेकंड पोजीशन पे पहला वॉवल हम पढ़ चुके थे जो कि आपका किसका था, ए का, ठीक है। किसका था वो, ए, ठीक है। सेकंड पोजीशन पे पहला वॉवल था आपका ए का और इसको हम रिप्रेजेंट करते थे डार्क डॉट से। किससे रिप्रेजेंट करते थे, डार्क डॉट। डार्क डॉट अगर सेकंड पोजीशन पे लगा हुआ है तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, ए, ठीक है। इससे हमने वर्ड्स जो बनाए थे वो आपके कौन कौन से थे, पे, बे, डे, एड, ठीक है, एप, पेज, डेट, ठीक है। जहां पे भी आपको ए का साउंड आएगा वहां पे आप क्या करोगे, सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट पुट करोगे। ध्यान रखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट, सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट। और स्ट्रोक कहां बनाना है, स्ट्रोक ध्यान रखिएगा ऑन दी लाइन बनाना है, कभी भी लाइन के ऊपर या लाइन के नीचे नहीं। अप्सरा मैं बता दूं, स्ट्रोक जो होते हैं, जैसे आप एबीसीडी इंग्लिश में पढ़ते हो तो उसको क्या बोलते हो, अल्फाबेट बोलते हो, ठीक है। तो जब स्टेनो में आप एबीसीडी पढ़ते हो तो उसको आप स्ट्रोक बोलते हो, ठीक है। स्टेनो की जो एबीसीडी होती है उसे हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोक बोलते हैं, ठीक है। तो सेकंड पोजीशन पे ये वॉवल हमने पढ़ लिया। अब अगला वॉवल जो हम पढ़ने वाले हैं, सेकंड वॉवल, सेकंड पोजीशन पे अगला वॉवल जो होता है वो आपका होता है ए, ए, ठीक है। क्या होता है, ए। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं लाइट डॉट से। गुड मॉर्निंग प्रिंस, ठीक है। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, लाइट डॉट से। यानी आप इसके लिए कौन सा डॉट यूज करोगे, लाइट डॉट यूज करोगे। यहां पे आपको कौन सा डॉट लगाना है, लाइट डॉट लगाना है। ध्यान रखिएगा, यहां पे आपका डॉट जो होगा वो क्या होगा, वो आपका लाइट होगा। लाइट डॉट से हम रिप्रेजेंट करते हैं किसको, ए को, ठीक है। ए साउंड जब भी आपको आएगा तो वहां पे लाइट डॉट लगाओगे और इसकी स्पेलिंग में हमेशा ई आता है, ठीक है। जब भी आपको ए का साउंड आएगा तो आपको स्पेलिंग में क्या आएगा, ई आएगा। डार्क और लाइट का ये डिफरेंस होता है कि अगर आप पेंसिल को फोर्सफुली पुट कर देते हो कहीं पे तो वहां पे वो चीज डार्क हो जाती है, उसका कोई और मतलब हो जाता है, और अगर वही चीज आपने लाइट बना दी तो उसका कोई और मतलब हो जाता है। तो आपको डार्क और लाइट का फर्क स्टेनो में करते हुए चलना होगा, तो आप आराम से चीजों को आगे समझ पाओगे, ठीक है ज्योति। गुड मॉर्निंग सुमित, ठीक है। तो ए और ए दो वॉवेल सेकंड पोजीशन पे आए हैं आपके, एक के लिए हम डार्क डॉट यूज करते हैं और एक के लिए हम लाइट डॉट यूज करते हैं। तो फटाफट इन वॉवल्स को आप नोट डाउन कर लो ताकि इनसे हम वर्ड फॉर्मेशन स्टार्ट करें, ठीक है। फटाफट नोट डाउन कर लीजिए इन वॉवल्स को। बिल्कुल बिल्कुल एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं ललिता आपको, फटाफट आप नोट डाउन कर लो, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। सेकंड पोजीशन पे दो वॉवल पढ़ लिए, ए और ए, ठीक है। एक के लिए डार्क डॉट और एक के लिए लाइट डॉट।
महक पेंसिल से आप कर सकते हो, थोड़ा सा पेंसिल को आपको ठीक से यूज करना है, आप पेंसिल से ही इनको डार्क और लाइट का करोगे, बिकॉज पेन, पेन से आप नहीं दिखा सकते इसको। गुड मॉर्निंग टिंकू। ठीक है, तो अगले अब हम वर्ड फॉर्मेशन पे मूव करते हैं कि ए और ए के वर्ड कौन कौन से आपके होंगे। ठीक है, गुड मॉर्निंग विवेक। ठीक है, तो मूव ऑन करते हैं। सबसे पहले हम कुछ वर्ड्स लिख लेते हैं, उसके बाद मैं उनको आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा। ठीक है, जैसे पहले ए से लिख लेते हैं, paid, page, date, age, tape, tape. ठीक है, paid, page, date, age, tape. ठीक है, इन सब में कौन से वॉवल का यूज हो रहा है? जब आप पेड बोलते हो, पे ड, ए का साउंड आ रहा है, यानी इन सब में कौन सा वॉवल यूज हो रहा है? इन सब में आपका ए वॉवल यूज हो रहा है। कौन सा वॉवल यूज हो रहा है? ए वॉवल। और इसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डार्क डॉट से। तो इन सारे वर्ड को बनाने के लिए हम ए वॉवल का यूज करेंगे। ठीक है, ए वॉवल का हम यूज करेंगे। तो आइए पहला वर्ड बनाते हैं पी और डी के कॉम्बिनेशन से। पी आपका लाइट होता है, ब्लू यूज करेंगे, देन डी आपका डार्क होता है, डी डार्क। ठीक है, और सेकंड पोजीशन पे, किसके सेकंड पोजीशन पे? पी के सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट लगाएंगे। ललिता डार्क डॉट लगाएंगे क्योंकि यहां पे किसका साउंड आ रहा है? यहां पे ए का साउंड आ रहा है, ए का। प पे कौन सी मात्रा आ रही है? प पे ए की मात्रा आ रही है, पे और ड। तो यहां पे आप डार्क डॉट लगा दोगे सेकंड पोजीशन पे और ये आपका क्या हो जाएगा? पेड हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम इसका पेज बनाएंगे। पेज बनाने के लिए P का स्ट्रोक देन J का स्ट्रोक, तो P का स्ट्रोक एंड इसमें डार्क स्ट्रोक J, J को हम ज्वाइन करेंगे P से। ठीक है, और सेकंड पोजीशन पे क्या लगाएंगे? डार्क डॉट। ठीक है, सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट, ये क्या हो गया आपका? पेज बन गया, पेड पेज। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम क्या बनाएंगे, डेट। डेट के लिए आपका डी का स्ट्रोक एंड देन टी का स्ट्रोक, टी का स्ट्रोक लाइट तो ब्लू और सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट। तो ये आपका क्या हो गया, डेट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है आपका एज, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका, एज। एज के लिए जे का स्ट्रोक, जे का स्ट्रोक आपका कैसा बनता है, डार्क, ठीक है। डे का, एज का स्ट्रोक आपका कैसा बनता है, डार्क। तो हम क्या करेंगे, जे बनाएंगे और जे के सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट बनाएंगे, ये आपका क्या होगा, एज, ठीक है। पेड, पेज, डेट, एज। अब एज में आप सोच रहे होगे कि सर सब में तो आपने वॉवल राइट साइड में लगाया है, एज में आपने क्यों लेफ्ट साइड में लगा दिया है, ठीक है। आप बोल रहे होगे कि आपने एज में लेफ्ट साइड में क्यों लगा दिया है, तो एक बार मैं पहले भी क्लियर कर चुका हूं और एक बार आज फिर से क्लियर कर देता हूं कि जब भी आप स्ट्रोक ड्रॉ करते हो तो उसकी दो लोकेशन होती है। एक ये वाली लोकेशन जो होती है ये आपकी बिफोर होती है, कौन सी होती है, बिफोर, ठीक है। और ये वाली लोकेशन जो होती है आपकी, ये आपकी आफ्टर होती है। ये क्या होती है आपकी, आफ्टर होती है। तो जब भी आपको ए का साउंड आएगा बिफोर पार्ट पे तो आप लेफ्ट साइड में वॉवल पुट करोगे, और जब भी आपको ए का साउंड आएगा आफ्टर पार्ट पे तो आप हमेशा आफ्टर पोजीशन पे यानी कि राइट साइड में वॉवल पुट करोगे, ठीक है। एक बार आप कमेंट करके बता देना बेटा कि क्या नहीं समझ में आ रहा है, तो मैं आपका वो डाउट क्लियर कर देता हूं, ठीक है। तो आपका अगर आपने वॉवल बिफोर पार्ट पे पुट किया है तो वो आपका बाद में पढ़ा जाता है, आफ्टर पार्ट में पुट किया है तो वो पहले पढ़ा जाता है। तो एज को अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें वॉवल कहां पे आ रहा है, स्ट्रोक के बिफोर पार्ट पे, यानी ए, ए हम पहले पढ़ रहे हैं और ज बाद में पढ़ रहे हैं, इसलिए मैं स्ट्रोक के किधर लेफ्ट साइड में आपका डार्क डॉट लगा रहा हूं, ठीक है। अगला वर्ड है हमारा टेप। टेप में दोनों स्ट्रोक आपके लाइट बनते हैं, तो हम दोनों ही आपके किससे बनाएंगे, ब्लू से बनाएंगे।
और उसके सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट लगा देंगे। ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका टेप हो जाएगा। ठीक है, स्ट्रोक ज्वाइनिंग का एक बार मैं आपको दोबारा क्लियर कर देता हूं कि जब भी आपको स्ट्रोक ज्वाइनिंग करोगे तो आपको पेंसिल को उठाना नहीं है। ठीक है, कभी भी पेंसिल को क्या नहीं करना, उठाना नहीं है। एक बार में कोई भी स्ट्रोक बना के ही पेंसिल उठानी है। ठीक है, ऐसा नहीं कि आप एक बार टी बना रहे हो फिर पेंसिल उठा रहे हो फिर आप डी बना रहे हो। ठीक है, ये काम आपको नहीं करना। आपको ज्वाइनिंग के लिए हमेशा क्या करना है, ज्वाइनिंग के लिए हमेशा दोनों स्ट्रोक को एक साथ ही लेके चलना है। कभी भी आपको अलग अलग स्ट्रोक को ज्वाइन नहीं करना है कि एक बार में कोई ज्वाइन कर रहे हैं, एक बार में कोई बना रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना आगे से। ठीक है, तो ये हमारे कौन से वाले वोवल हो गए, ए वाले। ठीक है, जिसके लिए डार्क डॉट हम यूज करते हैं। ठीक है ज्योति, मैं प्रैक्टिस करने का भी तरीका आपको बताता हूं अभी। ठीक है, एक बार आप पहले दोनों वोवल देख लो। तो एक बार हमने ये ए वाले वोवल देख लिए, अब अगला वोवल जो है वो हमारा किसका है, ए का। और ए के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, लाइट डॉट। ठीक है, ए के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, लाइट डॉट। तो जब भी आपको ए का वोवल आएगा तो वहां पे आप क्या यूज करोगे, लाइट डॉट यूज करोगे। ठीक है, तो अब हम कौन सा वाला वोवल बनाएंगे, अब हम ए वाला वोवल बनाएंगे और इसके लिए हम लाइट डॉट यूज करेंगे। ए के लिए डार्क डॉट, ए के लिए लाइट डॉट। और इसकी स्पेलिंग में क्या आता है, इसकी स्पेलिंग में आपका ई आता है। ठीक है, तो फटाफट हम ये वाले वर्ड्स लिख लेते हैं। ठीक है, तो फटाफट हम ये वाले वर्ड्स लिख लेते हैं। तो पहला वर्ड्स हम लिखेंगे इसमें टेड। ठीक है, पहला वर्ड हम लिखेंगे ted, T E D, Ted. ठीक है, सेकंड वर्ड हम लिखेंगे pet, P E T, pet. ठीक है, थर्ड वर्ड हम लिखेंगे debt, D E B T, debt. ठीक है, टेड, पेट, डेट। ठीक है, फोर्थ वर्ड हम लिखेंगे जेट, जे ई टी, जेट। ठीक है, फिर हम लिखेंगे पेप, पी ई पी, पेप। ठीक है, नेक्स्ट हम लिखेंगे एज, E D G E H, ठीक है। Ted, pet, det, jet, pep, edge, ठीक है। ये सारे वर्ड में आपको ए का साउंड आ रहा है और स्पेलिंग में क्या आ रहा है, ई आ रहा है। ध्यान से देखिए, स्पेलिंग में सब में क्या आ रहा है, ई आ रहा है, और साउंड किसका आ रहा है, ए का आ रहा है, ठीक है। तो अब हम इन स्ट्रोक्स को बनाएंगे कि ये स्ट्रोक्स आपके कैसे बनेंगे। तो पहला आपका टी है और फिर डी है, तो टी आपका लाइट बनता है एंड then आप डी आपका डार्क बनता है, ठीक है। और ए का साउंड है, स्पेलिंग में ई है, तो कौन सा डॉट पुट करेंगे, फटाफट बताइए, डार्क डॉट या लाइट डॉट, फटाफट बताइए। लाइट डॉट पुट करेंगे यहां पे, क्यों? क्योंकि ए का साउंड है और स्पेलिंग में ई है, इसलिए हम लाइट डॉट पुट करेंगे। अगला स्ट्रोक पेट वर्ड बनाना है हमें, तो पेट के लिए क्या करेंगे, पी, पी हमारा लाइट बनेगा, then T भी हमारा लाइट बनेगा, तो पी एंड टी दोनों ने हम दोनों को हमने विदाउट पेंसिल उठाए बना दिया है, because दोनों ही आपके लाइट थे, ठीक है। तो पी के लिए आपका लाइट डॉट, पेट, ठीक है। उसके बाद आपका डेट, डेट में आपका कौन कौन सा आएगा, डी एंड टी, तो डी आपका डार्क बनता है एंड टी आपका लाइट बनता है, तो टी आपका लाइट हो गया। और डी के सेकंड पोजीशन पे कौन सा डॉट आप लगा दोगे, लाइट डॉट लगा दोगे, ठीक है। डी के सेकंड पोजीशन पे आप कौन सा डॉट लगा दोगे, लाइट डॉट लगा दोगे। तो टेड, पेट, डेट, ठीक है। उसके बाद अगला आपका जेट आ रहा है, तो जेट के लिए पहले जे का स्ट्रोक, पहले हम जे का स्ट्रोक बनाएंगे, फिर टी आपका लाइट बनता है एंड कौन सा डॉट लगाएंगे, लाइट डॉट लगाएंगे, क्योंकि ए का साउंड है, स्पेलिंग में ई है, तो ये आपका क्या हो गया, जेट हो गया। अगला वर्ड पेप, पेप के लिए हम पी और पी दो बार बनाएंगे। ध्यान रखिएगा, अगर किसी स्ट्रोक का दो बार साउंड आ रहा है तो इसको हम दो बार बनाएंगे, ठीक है। दो बार कैसे बनाएंगे, एक बार पी और फिर दोबारा उसी में दूसरा पी ज्वाइन कर देंगे, पी and P, ठीक है। एक बार पी और दोबारा पी उसमें ज्वाइन कर दिया और उसमें लाइट डॉट लगा दिया, तो ये आपका क्या हो गया, पेप हो गया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, पेप हो गया। अगला क्या है, एज। एज के लिए हम जे, जे बनाएंगे, जे का स्ट्रोक, जे के स्ट्रोक के पहले क्या बना देंगे, जे का स्ट्रोक आपका डार्क बनेगा और जे के स्ट्रोक के पहले क्या लगा देंगे हम, लाइट डॉट, ठीक है, लाइट डॉट, ठीक है। ध्यान रखिए जब भी आपको स्ट्रोक के पहले वॉवल का साउंड आएगा तो आप उसके बिफोर पार्ट पे लगाओगे, और जब स्ट्रोक के बाद आपका साउंड आएगा तो आप उसके आफ्टर पार्ट पे लगाओगे। यहां पे एज में आपको वॉवल का साउंड कहां पे आ रहा था? हाँ जी ज्योति, एज में सिर्फ जे आएगा, क्योंकि आप अगर एज को पढ़ो तो कोई और स्ट्रोक का साउंड आ रहा है क्या आपके पास? स्पेलिंग में तो ई डी जी ई लिखा है, बट साउंड किसका आ रहा है? साउंड आपको ओनली जे का आ रहा है, ए ज, ठीक है। तो ए के लिए हमने वॉवल पुट कर दिया और जे के लिए हमने जे का स्ट्रोक बना दिया। तो हमने ए वॉवल से वर्ड पढ़ लिए और हमने ए वॉवल से वर्ड पढ़ लिए। तो आप लोगों को क्या करना है, इन वर्ड्स को एज इट इज अपनी कॉपी में लिखना है और इन सारे वर्ड्स को आपको थ्री थ्री लाइन प्रैक्टिस करना है, ठीक है। सारे वर्ड्स को आपको थ्री थ्री लाइन प्रैक्टिस करना है ताकि आपका जो स्ट्रोक हो उसकी ज्वाइनिंग आपको क्लियर हो, ठीक है। आपकी जो आपके जो स्ट्रोक होंगे उनकी आपको ज्वाइनिंग क्लियर हो और जो कौन सा साउंड पे कौन सा स्ट्रोक बनाना है ये भी आपको क्लियर रहे, ठीक है। तो इन सारे वर्ड्स को आप क्या करोगे, थ्री थ्री लाइन प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। अब ये ए और ए वॉवल हमने पढ़ लिया है, ठीक है। अब इसके आगे हम ये देखेंगे कि कर्व फॉर्म से वर्ड कैसे बनते हैं, कर्व फॉर्म ऑफ स्ट्रोक से वर्ड आपके कैसे बनेंगे। कुछ वर्ड्स हम कर्व फॉर्म ऑफ स्ट्रोक से बना लेते हैं। जैसा कि पहला वर्ड हम लिखेंगे कर्व फॉर्म ऑफ स्ट्रोक से, fade, F A D E, fade. अगला लिखेंगे faith, faith, F A I T H, faith. अगला लिखेंगे fetch, F E T C H. अगला लिखेंगे से, एस ए वाई। अगला लिखेंगे दे, T H E Y. अगला लिखेंगे ओज, ओ डब्ल्यू ई एस, ठीक है। अगला लिखेंगे एस से, एस से, ठीक है। अगला लिखेंगे आपका Ford, Ford, F O A D, Ford, ठीक है। अगला लिखेंगे हम इसमें shake, S H S H A K E, shake. अगला लिखेंगे shame, S H A M E, shame, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, कर्व वाले स्ट्रोक से आपका वर्ड बनाएंगे, ठीक है। कर्व वाले स्ट्रोक से आपका हम क्या बनाएंगे, वर्ड बनाएंगे, ठीक है। तो ये वर्ड्स हमें कर्व फॉर्म ऑफ स्ट्रोक से आपके बनाने हैं, ठीक है। तो पहले से स्टार्ट करते हैं, फेड। फटाफट कमेंट करके बताइए एफ लाइट बनता है या डार्क बनता है, फटाफट बताइए, एफ लाइट और डार्क, ठीक है। जिन लोगों ने आज की क्लास ली है वो तुरंत बता सकते हैं कि एफ आपका लाइट बनता है या डार्क बनता है। ए, बिल्कुल सही, एफ का जो आपका स्ट्रोक होगा वो आपका लाइट बनेगा, ठीक है। तो उसको हम क्या करेंगे, लाइट बनाएंगे और इसके साथ हम कौन सा स्ट्रोक ज्वाइन करेंगे, डी का स्ट्रोक ज्वाइन कर देंगे और डी आपका डार्क बनता है, ठीक है। एफ और डी इन दोनों स्ट्रोक को हमने ज्वाइन कर दिया और इसके बाद हम इस पे सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट लगाएंगे क्योंकि ए का साउंड आ रहा है, ठीक है। सेकंड पोजीशन पे कौन सा डॉट होगा आपका, डार्क डॉट होगा। सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट, क्योंकि यहां पे आपका कौन सा साउंड आ रहा है, ए का साउंड आ रहा है, ठीक है। अगला फेथ, फेथ में एफ और थ का स्ट्रोक बनाएंगे। एफ और थ दोनों ही लाइट बनते हैं, तो एफ एंड थ, और एफ के सेकंड पोजीशन पे आप डार्क डॉट लगा दोगे। एफ के सेकंड पोजीशन पे कौन सा डार्क आप डॉट लगाओगे, डार्क डॉट, ठीक है, क्योंकि आपका ए का साउंड आ रहा है तो यहां पे आपने डार्क डॉट लगा दिया, ठीक है। फेड एंड फेथ। अगला फेच, फेच में आपका एफ और च का साउंड आ रहा है तो एफ के लिए आप लाइट बनाओगे एंड च के लिए भी आप लाइट बनाओगे और एफ के सेकंड पोजीशन पे लाइट डॉट आप लगाओगे। लाइट डॉट आपको लगाना है, ध्यान रखिएगा, लाइट डॉट आपको लगाना है। क्यों? क्योंकि ए का साउंड आ रहा है, ए के लिए लाइट डॉट, ए के लिए डार्क डॉट। अगला से, से में आपका एस का स्ट्रोक आ रहा है, एस आपका क्या बनता है, लाइट बनता है, तो आप लाइट एंड इस पे कौन सा वोवल, ए का वोवल, ए आपका कौन सा बनता है, डार्क, ठीक है, तो ए के लिए आप डार्क डॉट लगा दोगे। से दे, दे में कौन सा स्ट्रोक होगा, द का स्ट्रोक होगा, द आपका क्या बनता है, डार्क बनता है, ठीक है, तो द के लिए आप डार्क स्ट्रोक, देन ए का वोवल, ए आपका, ए का वोवल डार्क डॉट, ठीक है, दे, ठीक है। उसके बाद आपका एस से, एस से आप कैसे बनाओगे, एस से के लिए आप एस का स्ट्रोक पहले बनाओगे, एस का स्ट्रोक लाइट बनता है, ठीक है, एस का स्ट्रोक आपने बनाया, ठीक है। ध्यान से देखिए, एस के पहले ए का साउंड आ रहा है और स्पेलिंग में ई है, तो कौन सा डॉट हम यूज करेंगे, हम लाइट डॉट यूज करेंगे, ठीक है, लाइट डॉट यूज करेंगे। और एस के बाद ए का साउंड आ रहा है, एस के बाद कौन सा साउंड आ रहा है, ए का, तो हम डार्क डॉट यूज करेंगे। देखिए इतने बड़े स्पेलिंग को आपने इतने से में बना दिया, कितना ज्यादा चीजें आपकी शॉर्ट होती जा रही हैं, ठीक है। तो एस से आपने एस से लिखना है तो एस का स्ट्रोक पहले लाइट डॉट, फिर उसके बाद डार्क डॉट। अगला फेड, फेड के लिए आप पहले एफ बनाओगे, एफ आपका लाइट बनता है तो एफ, देन आपका डी, डी आपका डार्क बनता है, एफ देन डी, ठीक है। और एफ के ऊपर ए का साउंड और स्पेलिंग में ई, तो हम कौन सा डॉट यूज करेंगे, लाइट डॉट, ठीक है। तो ये आपका फेड हो जाएगा। अगला वर्ड शेक, शेक के लिए हम श का स्ट्रोक बनाएंगे एंड क, तो श भी आपका लाइट बनता है और क भी आपका लाइट बनता है, तो श एंड क, ठीक है। और श के सेकंड पोजीशन पे कौन सा डॉट, डार्क डॉट, श के सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट, श, श के बाद ए, शे एंड क, ठीक है। अगला शेम, शेम में आपका श भी लाइट और एम भी लाइट, तो श एंड एम और उसके सेकंड पोजीशन पे आपका डार्क डॉट, ठीक है, सेकंड पोजीशन पे डार्क डॉट। तो ये हमने कर्व स्ट्रोक से भी वर्ड बना लिए और आपका स्ट्रेट स्ट्रोक से भी वर्ड बना लिए, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने ए और ए का वोवल सीख लिया, ठीक है, और क्या किया, और जो भी स्ट्रोक्स और शॉर्टकट्स हमने सीखे थे उन सब से वर्ड्स बना लिए, ठीक है। तो बने रहिएगा हमारे साथ कल फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए वेरी गुड बाय एंड आप सब बहुत अच्छे रहिए, ठीक से रहिए और प्रैक्टिस और मेहनत करते रहिए। Okay, thank you.
Camera rolling action.
साथियों, एग्जामपुर आप सभी के लिए लेकर आया है ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, ना हजार, हाँ हाँ डॉक्टर साहब, इसकी टाइमिंग क्या है?
रविवार सुबह ग्यारह बजे सर जी।
ना एक, ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, सीधे हजार।
दस हजार सर जी, दस हजार।
दस हजार दिवाला निकालेगा क्या? अब बर्बाद करना है क्या? चलो कोई बात नहीं, ठीक है। इंडिया के इतिहास में पहली बार ना एक, ना दस, ना सौ, ना पांच सौ, ना हजार, सीधे दस हजार, अर्थात मैथ्स की फ्री किताबें आप सभी के लिए तीस मई रविवार सुबह ग्यारह बजे अपने मेन Exampur यूट्यूब चैनल पर एग्जैक्ट ग्यारह बजे आना ना भूलें इन दस हजार फ्री मैथ की किताबों को प्राप्त करने के लिए। Thank you.